हेलो बच्चों, welcome to the class of physics और आज हम स्टार्ट करेंगे physics का chapter that is kinematics किनेमेटिक्स को हम categorize करते हैं इसको categorize करके पढ़ेंगे हम इसको तीन पार्ट में हम हम इसको categorize कर देंगे न सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे सबसे पहले जो हम चप्टर पढ़ेंगे that is motion in one dimension 1D 1D मदब एक ही dimension में motion होगा ठीक है दूसरा जसमें आएगा that is motion in two dimension motion in two dimension ठीक है 3D भी पढ़ेंगे 3D क्या है अगर 1D और 2D को मिला के अगर देखेंगे तो एक 3D का projection आता है ठीक है तो हम कैसे पढ़ेंगे पहले पढ़ेंगे motion in one d then पढ़ेंगे motion in two d ठीक है और इसके बाद आएगा आपका relative motion इसी में ही relative motion उसमें दोनों चीज़े में होगी मतलब 1D में भी relative motion होगा 2D में भी होगा ठीक है तो complete होगा वो ठीक है इसमें पूरा kinematics आ जाएगा आपका ठीक है पूरा का पूरा तो आज जो में स्टार्ट करेंगे वो यह वाला टॉपिक है ठीक है that is motion in one dimension ठीक है चलो आगे बढ़ते हैं बहुत सिंपल टॉपिक है बड़े आराम से पढ़ना है ठीक है बिलकुल आराम से तो सबसे पहले तो motion in one D से पहले हम थोड़ी सी basic definition जो मैं आल दो पता होती है लेकिन इस्टिल motion क्या होता है what is motion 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 क्या होता है तो motion का मतलब बेसिकली किसी भी चीज का movement किसी भी चीज का movement लेकिन with respect to time with respect to with respect to time कुछ उसका movement होना किसी भी चीजिसका movement होना जैसे suppose अब यह भी किस पर depend करता है motion भी किस भी depend करता है कि हम किदर से देख रहे हैं ना किस फ्रेम से इसको observe कर रहे हैं तो frame of reference के बारे में थोड़ा सा आगे lecture में और डिटेल में पढ़ेंगे ठीक है जब हम pseudo force के बारे में पढ़ रहे होंगे लेकिन इस्टिल थोड़ी सीग basic approach देखो फ्रेम ओफ रिफरेंस फ्रेम आफ फ्रेम आफ रिफरेंस हम पढ़ क्या रहे है motion वंडी लेकिन उसको पढ़ने से पहले हमें पता होना जी कि फ्रेम ओफ रिफरेंस बेसिक अंडिस बहुत आसान कि फ्रेम औफ रिफरेंस ठीक है यह होता है वह होता है बहुत खतरनाक चीज है कि मौशन को आप किस फ्रेम से उबसर रहा है बहुत सिंपल होता है छे चैनल कि स्था वान सु है न ऐधरे मगए घरी VAquiड़ काव में छूंग को एुड़ में पुरूद्थ हैं तो जो अधमी नियूए आदमcourse नग घैंडे Um हर्याल से वह और ग्राउंड पे तो जो आदमी यहां पे ग्राउंड पर खड़ा हुआ है उसको कार कितने स्पीट से चलते हो देखेगी वी स्पीट से लेकिन सपोर्थ इसी के बगल में एक और कार एक और कार जो खुद वी से चल रही है दूसरी आलिकार अगर यहां से कोई देखने लग जाए तो दोनों दूसरी आलिकार हमें क्या लगेगी स्टेशनी लगे कि नहीं सिंपल सा अगया परिम एकने काrie कि उसल Margaret का लें जहसे कर ते आकि यहां फेरेंस ё है क्योंकि क्योंकि कोई चीज मोशन में है यह नहीं वह तोटली डिपेंड करती है कि उसका फ्रेम ओफ रिफटर्स्स की You advise देखो, जैसे कर इस car की बात कर रहे हैं, जैसे ये car A है, this is car B, तो ground के respect में car A का motion है, लेकिन car B के respect में car A का motion कितना है, zero है, कितना है, zero, तो motion भी depend करता है कि हम किस frame से देख रहे हैं, खैर frame of reference के बारे में detail में हम आगे भी पढ़ेंगे, यहाँ basic understanding के frame of reference होता क्या है, ठीक है, चलो, आगे बढ़ेंगे, बहुत असान है, ठीक है, अब देखो भाई, motion के बारे में तुम्हें पता चल गए कि कि किसी body का या किसी object का कुछ motion होना with respect to time, ठीक है, अब one dimension में motion होता कैसा है, motion in 1D जो है, वो होता कैसा है, पहली चीज़ तो हमें ये पता होना चाहिए, कि 3 axis होती है, vector पढ़ते time हमने पढ़ाता कि 3 axis होती है, कौन कौन सी, 3D में ये x होता है, ये y होता है, and ये y कितना होता है, this is z axis, तो x, y, z, इधर भी बनेगा, इधर क्या बन जाएगा, इधर minus x बना दो, इधर minus y बना दो, and draw minus z there, है ना, तो 3 axis को जब हम consider करेंगे, तो हम किसी भी point को locate कर सकते है, आराम से, जैसे, इस pen को अगर locate करना है, तो अगर मैं 3D में करूँगा, तो x, y, z, component है, कोई एक point को origin मानना पढ़ेगा, this is origin, य, origin है न, वहाँ से, तो यह 3D का हो गया है, हमें क्या पढ़ना है, हमें तो आज वंडी पढ़ना है, सिर्फ, वंडी पढ़ना है, तो वंडी का मतलब है, कि किसी, किसी बॉडी का, motion, in straight line, straight line motion, बड़ी simple से definition है, straight line में जो motion होगा, वो हमेशा वंडी motion होगा, simple सा, जैसे, अगर कोई गाड़ी ऐसे जा रही है, तो यह वंडी motion है, कोई गाड़ी अगर देखो, मैं x y और बना रहा हूँ, यह y explain हो गया, अगर मैंने ऐसे बना दिया, तो still, देखने में लग रहा कि यह y में भी जा रहा, x में जा रहा है, लेकिन still अभी भी क्या है, यह वंडी का ही motion है, जब भी वो line मना रहेगा, वो वंडी motion ही रहेगा, ठीक है, हाँ, लेकिन, अच्छा, यह वंडी है, अच्छा, ऐसा क्यों, यह तो y में भी जा रहा है, x में भी जा रहा है, ऐसा क्य और X डैश भई हमने का हम नहीं मानेंगे एक्सिस हम अपने इसाब से क्स बनाएंगे ठीक है तो यहां पर क्या हुँ रहा है अब यह आ गया ना एक्सिस में नहीं वाली एक्सिस में इसलिए वंडी है तो जब भी मोशन इस ट्रेट लाइं में होता है चाहिए वांगे जाये या पीछे आए, it will be considered as 1D motion, लेकिन, लेकिन, suppose, अगर वो ऐसा हो जाए, कर दी, कर दी हो गया, तो, तो ये 1D नहीं है, तो ये 1D नहीं है, this is the 2D motion, क्या है, 2D, ये, देखो, ये 1D हो गया, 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 लेकिन, last one किस में होगा, वो 2D motion होगा, क्या होगा, it will be a 2D motion, बहुत असान है, है न, मदब ये देख लो कहीं पे भी, कि कहीं पे भी straight line motion होगा, तो that will be a 1D motion, है न, मदब 1D motion होगा, तो motion के बारे में, basic basic पता चल गया, कि 1D motion होता क्या है, ठीक है, अब थोड़े इसके terms देख लेते हैं, क्या-क्या दिखेंगे यहां पर, तो सबसे पहले तो, सबसे पहले तो, यहां पर देखो, कि हम terms पढ़ेंगे, क्या-क्या, तो देखो, सबसे पहले तो हम पढ़ेंगे, भाई, displacement क्या होता है, what is, displacement, 10th नंत में पढ़ते हैं, लेकिन, माल नेते हैं नहीं पढ़ा, कोई बात में नहीं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे, बिल्कुल ऐसा करेंगे कि एक एक कोश्चन हमारा आराम से हो जाया। displacement and distance. अगर नहीं भी आता है पहले से तब भी कोई बात नहीं। इसेकेंड मन. displacement, distance हो गया. velocity and speed टूमधा फालास्ट वन आता है अपना शूषा एक्षेलेरेशन है न उस्पीर नहीं तो कुछ भी नहीं तो आराम से आएगा एक एक करके टमपढ़ेंगे की पहले डिस्पेस्मेंट डिसंस क्या होता सब कुछ मिलेगा चलो स्टार्ट करते है पहला क्या आता है देखें भई डिस्प्लेस्मेंट डिस्टेंस डिस्पेस्मेंट डिस्टेंस तो इसमें हमेशा कुछ-कुछ बच्चों को डाउट रहता है तो पूरा डाउट आज यहां पर यहां लेना बड़ा आसान से होता है जिससे सब्सक्राइब क्या होता है इस्पेस्मेंट अर मिलला अगर आपको ऐसे भी जाना है और आपके पस ऐरोप्लेन है क्या है Aeroplane तो shortest पाथ काउन सा होगा यह से भी यह वाला होगा दिस वन पता चला रोड बनी होई यह आड़ी तेड़ी इस तरीके से यह से भूंते वो ऐसे गया है तो यह पाथ काउन सा हो गया है लंबा चोड़ा पाथ हो गया तो जिश्वाट्स पाथ है जो एरोपलें ल और साफ साफ है इसका डारेक्षन भी है जिए इसको बोलते हैं डिस्टेन्स क्या भोलेंगे तो यहां से गभी नहीं बुलोगे डेखो अगर A से B ऐसे गए तुम है ना इस तरीके से गए कार स्टार्ट करी कार का स्पीडोमेटर ने पूरा एक मीटर रेडिंग करी कि भाई मैं यहां से चला गया 12 किलोमेटर सीधे जाता तो जाता कितना 8 किलोमेटर भाई सीधे हमेशे डिस्टेंस कमी होगी लेंथ जो आएगी यह भी आली ऐसे सीधे जाते तो इस पास से तो कमी आएगा ना तो यहां पर साफ साफ दिख रहा है अगर मैं डिस्प्लेस्मेंट को X दिखाता हूँ क्या दिखाता हूँ? X और डिस्टेंस को मैं S दिखाऊं तो यहां से साफ साफ दिख रहा है कि S जो है वो हमेशा बड़ा होगा X है एक condition में same आ सकता है जब वो A भी पे ही चले सिर्फ A भी पे ही चले तो distance भी वही आएगा और displacement भी आएगा otherwise हमेशा जो distance है वो displacement से जादा ही होगा या उसके बराबर हो सकता है इन only one case जब एक ही ट्राइक होसका न वो सीधे लाइन पे चल रहा है तो अब थोड़ा और डिटेल में देखते हैं डिस्टेंस तो displacement क्या है न एक example मैं और दे रहा हूं समझने के लिए यहाँ पर तो समझ में आगया न एसे भी जा रहा है यह displacement हो गया है इस इस डिस्टेंस ठीक है चलो अब देखो इसका कुछ मैं एक example ले लेता हूं देखो अभी जो मैंने एक्स बताया है न एक्स तो उसको याद मत कर ले ना कि एक्स इस डिस्टेंस इस डिस्टेंस से याद नहीं करना है ठीक है देखो जैसे यह मार्किंग है जीरो जीरो मार्किंग पर कोई आदमी खड़ा है ठीक है कोई आदमी खड़ा है यह माल ने देते हैं कुछ आठ मीटर आगे जाता है एक्ट मीटर आगे जाता है ठीक है फिर यहा और वहां से पलट के वापस आया और 4 मीटर पीछे गया कहां से ओरिजिनल पॉइंट से तो देखो ये ओरिजिनल पॉइंट मतलब इसको 0 मान सकते हैं तो यहां का x जो होगा x इनीशियल क्या होगा x इनीशियल उसको ले लो 0 की ले लो 0 ले लो ठीके सिंपल है ना इनीशियल है अब देघो वापस कहां पर आया माइनस 4 पर आया x final कितना है या माइनस 4 simple है लेकिन अब यह बताओ मुझे ये आगे गया पीछे आया चलो खतम लेकिन displacement कितना हुआ displacement तो एक्ट्टर में इतना ही हुआ ना displacement क्या होता है displacement होता है initial और final point की बीच में suppression ठीक है और कुछ नहीं घूम के पूरे दुनिया के चकरी क्यों ना काट के आ जाए लेकिन माना यह ही जाएगा कि displacement initial और final point का suppression है जैसे car उठाई या बाइक उठाई गर से गर से निकाली market गए घूम फिर क्या आ गए तो displacement कितना होगा displacement कितना होगा 0 होगा क्योंकि जिस point से start किया था वहाँ पे वापस आ गया तो displacement होगा 0 ठीक है और distance कितना होगा जो बाइक का speedometer दिखाता है ना वो that is the distance वो थोड़े ना जिरो होए ता घर गए गर से कहीं और आ गए फिर वापस initial point पे है तो 0 थोड़ी ना होता है तो यहाँ पे displacement साथ साथ दिख रहा है कितना delta x कितना आएगा final minus initial कितना final कितना minus 4 और initial कितना है 0 तो कितना है minus 4 अब एक चीज़ बताओ minus 4 displacement का मतलब क्या है minus 4 का मतलब क्या है देखो displacement कभी negative नहीं होता है negative नहीं होता है minus 4 यह बताता है कि आपका 4 displacement हुआ और कहां पे हुआ back side हुआ कहां पे हुआ minus i axis में हुआ तो यह minus sign वो बताता है तो यहाँ पे लिख ले न displacement क्या होता है can't be negative हाना वो negative नहीं होता लेकिन negative sign क्या show करता है sign shows क्या direction only direction बताता सिर्फ अगर positive होता positive होता मतलब कि आगे गया negative without mean वो पीछे आया ठीक है अब देखो distance की बात कर लेते हैं distance distance की बात करते हैं तो वीचारा अलागे इट मीटर गया ठरलो ठीक है वापस को फिस्तीन प्लस कितना况 स्टेंट कितना हुआ 보GB रहा है देख रहा हूँ डष्परस्वैंट यह पर और डिसनस कितना और रहा है 20 आ रहा है तो बहुत फरह होता है ठिक है अगर पर स्टेट लाइंहां ट्विकृू नहीं तो इसटेंस हे ना ये कि दिस्टेंस हो गया और बाकी ये सतनुवलों निकाल गिद्वाइए निकाल गी को सिंपल एक कि डिस्पेस्मेंट कि दो पॉइंट की बीच में सब्सप्रेशन गोल सकता है डिस्तेंस कि अहुता है पूरा जो पूरा चक र काड़ गाद तो पूरा हाजो इनके पारे में डिटेल में ये देखते हैं कि वेक्टर क्या होता है अच्छा यहाँ पे साफ-साफ दिग गया डिस्प्ट्रेस्मेंट क्या है डिस्प्ट्रेस्मेंट इस व्च्टर ओ isyस का है वो स्केलर क्योंकि उसमाने ट्री ना वो शकेस wife छोडी ना है कि किस direction में गे। उसको से मतलब है कि reading कि दिखा रहा है ready कि दिखा रहा ठीक है सब डिसप्लेट स्बेंट क्या हो गया साफ आफ है है के変 HAS SHORTEND WW YOU शॉर टेक्ट पॉसिबल हैना होता है थीखे तो साफ सब जे पॉतल गया करते लändern गाइब जितना बाइग और कार की मीटर ने रीट किया तर्ट टोटल जीतना रेडिं में दिखाहेगा है नीम फटा यह अब एक और शीज किया है अभी साफ साफ देखा यह यह टारोट ा ग्ट क्यों होता है इसका Claro Show देन डेरेक्शन त TOP C looking अगर vector है तो उसमें दो चीज़े होती है, एक magnitude होता है और एक unit vector direction देता है, scale अगर सिर्फ और सिर्फ magnitude होता है, क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ magnitude होता है, पीछे पढ़ा हुआ है, vector scale अब एक और चीज़ जो यहाँ पे निकाली थी हम लोगों ने क्या, अचा, delta x समझ गया है, delta x मतलब क्यों निकालता है, xf minus xi, इसी तरीके से delta भी वही रहता है, delta का मतलब होता है, delta का मतलब ही होता है, change, जो भी change होगा, जो भी change होगा, उसको delta से denote करते है, delta मतलब थोड़ा बड़ा change, और छोटा differential change क्या होता है, differential जो उसमें पढ़ा था mathematical तूल में डिफेरेंशल मतलर बहुत छोटा बहुत ही ज्यादा छोटा तो अभी हम लोग ने साफ साफ देख लिया कि इसको मेजरमेंट किया जाता है चाहे वो डिस्प्लेस्मेंट और चाहे डिसन सो जो भी लंथ होगी इट विल बी मेजरें मीटर स्थिक अगला नेक्स्ट चालो एक कोशन उठा लेते हैं आयवा कोशन है एक्जाम का देखो क्या है मैं इसको रीट कर देता हूँ आपके लिए ठीक है फाइंड डिस्टेंस और डिस्प्लेस्मेंट फफ पार्टिकल ट्रेवलिंग फ्रॉम वन पॉइंट तो अनदर पॉइंट से फ्रॉम पॉइंट ए टूबी इन गेवन पाथ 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 देखो यहां पर दिया हुआ है वो पाथ क्या है अब्जेक्ट ए से उपर गया 10 मीटर यहां से आ गया 50 मीटर और यहां से नीची आया 40 मीटर फिर 55 और आ गया फिर वापस उपर बी पे चला गया तो इसमें पूछा गया है कि वाट इस दिस्टेंस और डिस्पेस्मेंट बड़ा सान है देखते हैं इसी में ड्रॉ कर लेते थे थोड़ास तो ये बटाए 10 मीटर आगे गया 50 धर गया तो यहां पे आएगा तो यह भी तैनी होगा ना यही तैनी टौहगा और यह 40 नीचे गया इसका वादब यहां से कितना नीचे गया हो गा गयर 10 हो गया और यह टोटल 40 है 30 मीटर हुआ ना 30 मीटर यह 55 हो गया तो अगेंट इस 30 मीटर तो पहले चीज़ से पूछी है कि find the distance जो इच्छा करें वो पहले निकाल सकते हैं जो भी इच्छा करें अपनी श्रद्धा पर है ना इट डिपेंट्स वान मूट की पहले डिस्टेंस निकाल है डिस्टेंस उसे कोई फरक नहीं पड़ता है तो पहले क्या करते हैं डिस्प्रेस्मेंट निकाल लो तो यह बताओ डिस्प्रेस्मेंट में कितना हुआ भाई पहले यह चला पहले क्या चला पहले इतना चला फिर इतना 55 और चला यहीं तो है भाई यहां गया और फिर यहां से यहां गया मदब displacement क्या होगा shortest ना तो delta x कितना आएगा delta x साफ साफ दिखरा है delta x is equals to 50 plus 55 is equals to 105 meter अब delta s या distance की बात करें तो 10 चला कितना चला 10 चला फिर कितना चला 50 और चला फिर 40 और चला फिर 55 और चला और फिर विचारा 30 और चला कितना हो गया 60 100 और 185 if I am correct am I correct yes I am correct तो बहुत असान है सिंपल है यहां पर भी साफ सब दिखरा है जब भी पात राड़ा तेड़ा होगा यह स्टेटलन मुशन नहीं होगा डिस्टेंस हमेशा जाद ही आएगी ठीक है बहुत सिंपल है आगे बढ़ है ठीक है next बहुत सिंपल है देखो यह पूरा से खीच दिया कार और बाइक करेगा वह कितना हो गया वह आपका डिस्टेंस हो गया और जो सीधे है एरोप्रेंज से जाएगा वह डिस्प्लेस्मेंट हो गया ठीक है आख अब देखो अब देखो घवल ऑस्टी इंड थे बैड किरो तो देखो बिल ऑस्टी आइन थे स्पीड करके लिखा तो पहली चीज़ ही क्या होता है, rate of change of displacement, with respect to time, किसका rate है, time के साथ, है न, with respect to time, time के साथ ही तो होगा, speed बढ़ती तो क्या होता है, आपका displacement बढ़ता है न, या length बढ़ती है न, यह क्या हो जाएगा, this is the rate of change of length, length मतलब भई distance, simple सा है, और क्या हो सकता है, और क्या हो सकता है, और यह हो सकता है, कि यह vector होता है, क्या होता है, यह vector होता है, साफ साफ है, displacement से लेना देना है उसका, है न, V क्या होता है, V is delta x upon delta t, vector है न, तो यह भी vector बन गया, यह क्या हो जाएगा, यह, यह तो scalar होना पड़ेगा, क्या होना पड़ेगा, scalar क्यूं, अच्छा, speed को, velocity को V के उपर arrow बना देंगे, मतलब vector बना देंगे, तो it denotes velocity, velocity, speed के उपर बस arrow नहीं बनाएंगे, है न, वो समझ जाएंगे कि हम किसकी बात कर रहे हैं, हम speed की बात कर रहे हैं, ठीक है, अच्छा, और क्या होता है, और क्या होता है, और यह होता है, कि पीछे हम लोगों ने देख लिया, क्या देख लिया, कि delta x is always less than or equals to, क्या, delta s, तो यहां से एक और relation आएगा, कि velocity is always less than or equals to, speed, magnitude की बात करेंगे सिर्फ, है न, पता चला, vector को scalar से compare करा हैं लग गए, है न, सिर्फ magnitude की बात हो रही है, अच्छा, कितने type की होते हैं वो भी देखेंगे, लेकिन basic understanding यह है, कि velocity क्या बताता है, rate of change of displacement, और speed क्या बताता है, rate of change of distance, चलो, आगे बढ़ता है, ठीक है, अच्छा, measure किसमे करेंगे, again, measure किसमे करेंगे, तो obvious है, measurement इसका किसमे होगा, देखो length upon में time हो रहा है, length upon में time, त यह SI unit है, meter per second, वो foot per second भी हो सकता है, वो yard per second, कितना भी कुछ भी हो सकता है, length को change कर सकता है, ठीक है, लेकिन SI कितना SI unit है, meter per second, SI क्या होता है, standard international है, मतलब कि जो international term में करता है, कहीं meter यूज़ होता है, कहीं foot यूज़ होता है, तो SI unit यही होता है, meter per second, अब देखते कितने type के होते ही है कितने टाइब के होते है क्या है दिखो विलोस्टी भी भाई दो टाइब की होती है एक तो एवरेज एक होती है एवरेज विलोस्टी एक होती है instantaneous velocity instantaneous उस instant पे कितना ठीक है speed भी again it is of two type कितना वी एवरेज एन अगें वी instantaneous अब थोड़ा देखो velocity speed के बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं थोड़ा सा फील कर लेते हैं कि मैं फिर से repeat कर रहा हूं सको देखना तो को velocity में velocity में क्या है velocity speed का मतलब क्या है अगर कार में अगर आप बैठे हो ठीक है और आप speedometer देख रहे हो है ना speedometer देख रहे हो 60 km per hour की speed दिखा रहा है तो जिस time पर बताते हो कि car जो है कितनी speed से चल रही है देखो आपको पहले से पता है आप यह नहीं पर यह बोल दोगे कि car चल रही है 60 km per hour से इस direction में नौर्थ में साउथ में जिस भी direction में आप बता दो तो उस time पर आपने speed को convert कर दिया किसमें velocity में किसमें कर दिया velocity में ठीक है तो जैसे ही speed को direction के साथ जोड दोगे you will get the velocity you will get the velocity ठीक है speed में क्या फरक है speed में सिर्फ magnitude होता है और velocity में अगर हम क्या speed में direction और दे दें you will get the velocity ठीक है time आसान है न बहुत असान है अब देखो यह कितने type की होती है velocity भी दो type की है average velocity instantaneous velocity ठीक है speed भी average और instantaneous अब भाई देखते है कि average क्या होती instantaneous क्या होती है ठीक है तो average का मतलब है कि भी आप घर से निकले पूरी दुनिया घूमाए है ना लें घर वापस में चले आना ठीक है घर वापस जाते है displacement zero हो जाएगा ठीक है वहलब घर से पॉइंट से गए किसी सब पूरा lengthen cover करते हुए ठीक है तो जो net displacement हुआ टोटल डिस्पेस्मेंट जो हुआ अपने टोडल टाइम टेक है जो पीछे बनाया था वही टोटल है ना टोटल डिस्प्लेस्मेंट यह ने डिस्पेस्मेंट है ऐने डिस्पेस्मेंट है ना एक्स नेट जो भी हुआ इनिशेल और ओगिवेच में अपने टाइम टेक dólares लोज टी यह अगया इंस्टेनियू सवरा सट ही का MG कि उस इंस्टेंट पे कितना आ पूस इंस्टेंड पे कितना इंस्टेंटेंड ईन In instantaneous शही है चलो ठीक है, instantaneous उस instant पे कितना velocity है जैसे, अगर मैंने बोला कि अभी बताओ car का speedometer कितना दिखा रहा रहा हूं और instantaneous velocity बतानी है तो आप बोलोगे car का instantaneous velocity है मुझे सपोस दिखा रहा 70 तो you will tell कि car का instantaneous उस instant पे कितना है t equals to कोई भी time पे 70 km per hour और direction बताओगे north-south जो भी जा रहा हूँ, ठीक है, तो उस instant पे, मतलब यह क्या होता है, यह किसी t is equal to, कोई भी time fix, time पर पूछा जाता है, कि बताओ तु रहन दब देखके बताओ, उस instant पे, exactly उस time पे, ठीक है, तो वो होती instantaneous, average क्या होती है, average होता है, between, between, two times, मतलब दो time क्या, जैसे suppose, t1, t1 time से घर से निकले, और t2 time पर पहुंचे कहीं पर, है न, तो t1 से t2 की बीच में, जो displacement हुआ, time कितना लगा, t2 minus t1 लगा, suppose गड़ी बज रही थी, एक बज रहा था, एक बज़े में घर से निकला, और तीन बज़े में कहीं पहुंचा, तो मुझे जान अगर यहाँ पर बात करें, तो delta t will be, कितना, t2 minus t1, और lda x कितना हो जाएगा, x2 minus x1, है न, मान लेते कहीं initial कुछ point था, उसकी measuring थी, कि यहाँ पर इतना से शुरू किया था, यहाँ था क्या है, है न, instantaneous बड़ा असान है, instantaneous को कैसे करते हैं, instantaneous निकालने का तरीका यह होता है, कि छोटा सा change, dx by dt कर देते हैं, आप क्या करते हैं, dx by dt, समझ में आया, पीछे पड़ा था न, differentiation, instantaneous निकालने का तरीका यह है, कि उसको displacement का जो भी बनेगा, function, उसको differentiate कर तो time के साथ, you will get उस instant पे, उसकी, और time के value डालने के बाद, उस instant पे उसकी velocity मिल जाएगी, ठीक है, अब यही देखो, यहाँ पे देखो, ठीक है, अब average की बात करते हैं, जरा, किसकी, average की बात करते हैं, किसकी speed की, तो यह बिल्कुर सिंपल है, वही है, average, speed क्या जाएगी, बताओ, is equal to delta s by delta t, है न, वही तरीका है बिल्कुल, और साफ साफ यहां दिख भी रहा है, क्या, अगर य यह अच्छा पूछा जाएगा, velocity average उनकी बीच पे relation, तो साफ साफ दिख जाएगा, देखो, यहाँ पे दिखता है, भाई, delta x का magnitude delta से, क्या था, छोटा था, या उसके बराबर हो सकता है, तो same, वही inequality लगा दोगे, तो क्या हो जाएगा, you will get यह, v average, velocity average का magnitude, is always less than or equals to, speed average, का magnitude, है न, simple सा, वही पीछे वाली चल रही है, inequality, कुछ अलग नहीं है, ठीक है, लेकिन पंगा यहाँ फसेगा, तुम्हारा instantaneous मे, instantaneous में, instantaneous में, देखो, क्या होता है, what is instantaneous, instantaneous कहता है, कि उस instant पे बताओ, उस instant पे, तो उस instant पे, जैसे अगर मैंने बोला था, कि कार की speed बताओ, 70 km पर आ रहा है, लेकिन इस instant पे वो नौर्थ में जा रही है, तो यह बताओ, उस instant पे, speed और velocity का magnitude तो 70 था, तो इसका मतलब साफ साफ दिखता है, कि V instantaneous, मतलब कि velocity instantaneous, और speed instantaneous, इनका magnitude क्या होगा, सेम होगा, कि उस instant की बात हो रही है, खैर लिखते कैसे है, इसको भी वही लिख तो साफ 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 पता चल गया, अगर instantaneous, velocity की बात करें, it is always equals to instantaneous speed का magnitude, सेम आएगा, क्या आएगा, सेम आएगा, ठीक है, चलो, इतना बड़ा clearly समझ में आ जाता है, जिक है, बहुत आरां समझ में बहुत है, velocity क्या है, speed क्या है, average क्या है, instantaneous क्या है, ठीक है, पूरा clarity के साथ, पूरा digest होता है, ठीक है, I hope समझ में आ रहा होगा, next, एक question उठाते है, बड़े आराम से question उठाते है, a jogger runs, देखो पढ़ते हैं को पहले आराम से, a jogger runs his first 100 meter at 4 meter per second, and second 100 meter at 2 meter per second, in the same direction, what is the average velocity, what is the average velocity, तो देखो, a से start किया उसने, b पे गया, b से c पे गया, a से b, पहले 100 meter, पहले 100 meter, b से c, दूसरे 100 meter, ठीक है, तो a से b, पहले 100 meter हो, कितने speed से चला, 4 meter per second, 4 meter per second, b से c, वो कितने speed से चला, 2 meter per second, average किसे निकालेंगे, 4 plus 2 by 2, यह नहीं करना है, गलत अपरोच बिलकुर नहीं लगानी है, यह बताओ, यहाँ पर चलने में टाइम उसे कितना लगा, वा T1, 100 upon me 4, distance upon me, speed, ठीक है, कितना हो जाएगा, शायद 25 seconds, और b से c जाने में, शायद T2, कितना लग गया, ठीक हो, 50 meter, sorry, 50 meter ने, 50 seconds, ठीक है, तो कितना आया, average, average कितना आया, average आया, total length, 100, plus 100 upon me, total time T1, plus T2, कितना हो गया, 200 upon me, 25 plus 50, 75 है, 25, 3 जा, और यह कितना हो जाएगा, 8 है न, तो सही है, कितना हो गया, 8 by 3 meter per second is your average velocity, 8 by 3 is your average velocity, ठीक है, चलो, simple है, बहुत असान है, अब देखो, अगले page पे मैं तुम्हें ऐसे note करा दे रहा हूँ, इसको note कर लो, है न, इसको ऐसे question नहीं, इसको ऐसे theory part note कर लो, अगर same ऐसे direction में जा रहा है, तो displacement, distance, सब से ही माता है न, चलो, suppose A से B गया, C गया, B गया, A से B चला, L1, B से C, देखो, B से C चला, L2, फिर ये, L3, कितना चला, L3, तो simple से याद कर लेना, अगर A से B टाइम लगाए T1, B से C टाइम लगाए T2, C से D टाइम लगाए T3, तो average हमेशा क्या आएगा, average, ये ensure कर लेना कि पीछे नहीं आ रहा है, ने तो distance और displacement में फरक आ जाएगा, ठीक है, तो average क्या आएगा, आचा मैं कुछ लिख नहीं रहा ह L2 plus L3, ये definition याद रखोगे, कभी भी गलत नहीं होगा, कुछ भी guessing करोगे, कि कुछ speed का सम करके आधा कर देते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ठीक हो गलत हो जाएगा, ठीक है, तो बिल्कुल basic definition है, इसी पर difficult से difficult question आराम से हो जाता है, definition याद रखना है कि यही होता है ठीक है, अपना और कुछ guess नहीं है, पूरा समझ में आता है, कुछ difficult भी नहीं आता है, अराम से आ जाता है, अगला देखते हैं, अगला और शायद आज का last topic, topic last question अभी है, ठीक है, acceleration, क्या है, acceleration, तो what is acceleration, acceleration होता है, देको सब rate है, आगे बढ़ रहे हैं, धिरे धिरे, velocity बतात है, rate of change of displacement with respect to time, acceleration बता है, rate of change of velocity with respect to time, इसके बाद एक और तर्म आता है, जर्क आता है, उसका ज्यादा यूज नहीं होता है, लेकिन still, आता है, मतलब की term पता होना चाहिए, कि जर्क क्या होता है, लेकिन उसका कहीं पे भी mentioning नहीं पड़ोगे, कि जर्क का कुछ question आ जाये है इस चिल हमें पता होना चाहिए, यह होता है, वो जर्क क्या होता है, वो होता है, rate of change of acceleration, जो गाड़ी में जाते हो ना, गाड़ी में जो जटके लगते हैं, गेर डाला फोई ब्रेक मार दी, बार बार acceleration का change होना, ठीक है, तो rate of rate of change of velocity, speed नहीं वेलासिटी, क्या यह वेक्टर होता है, हाँ, यह वेक्टर होता है, यह स्केलर क्वांटिटी नहीं होती है, इस वेक्टर क्वांटिटी, ठीक है, एक्सलेरेशन भी दो टाइप के होता है, ठीक है, अचा, अब यह बताओ, अगर मालनो speed change, अचा, velocity change होगी, तो speed जरूर चेंज होगी, शोर है, क्योंकि दो चैंज हो, फिर से देख लो, velocity में दो कंपोनेंट होता है, velocity में एक होता है magnitude और इक होता है उसका direction, लेकिन speed में एक ही चीज़ ठीक होती है, magnitude, तो यह तो शोर है, यह speed देखो, speed, speed change होई, तो magnitude change हो, magnitude change हो, तो velocity जोना तो तय है, पक्का, लेकिन velocity दो वज़े से चेंज के direction change होने से speed पर कोई फरक नहीं पड़ता, लेकिन magnitude change होने से velocity फरक पड़ता है, तो इसका मतरब है कि speed अगर change होगी, तो velocity जरूर change होगी, लेकिन velocity change हो, उसलिए speed का change होना ऐसा कोई जरूरी नहीं है, आगे पढ़ते जाओगे, धेरी जरी पढ़ते जाओगे, कौन से करेट आइस डिदा आटा इस पीड चेंज करेगी तो विलॉसिटी भी में ने पॉन टॉप रेग से ङसे करेगल स्वन करतों कि अगर यहां पर लिक लिक यते हैं ऐसे बट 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 इफ यह पे लिख देते हैं आराम से इफ वेलोसिटी चेंजेस वेलोसिटी चेंजेस देन स्पीड में नौट चेंज में नौट चेंज का में का मतलब वहीं में और में नौट हो जाएगा कैसा ऐसा कैसा ऐसा कैसे हो सकता है तो देखो एक केस में बताता हूं आराम से बनना यहां पर ठेक है सर्कुलर मोशन अभी बताएंगा अक्ष MRI भी होता पूरे ने अभी तो आएंगे और बाता कि बलॉसिटी के चैंज होने से स्पीड पे khas 48 वेलोसिटी पे अफरक पड़ता तो छी तों सर्कुलर मोशन में आगर मालणू यूनिफॉर्म सबक्रेमोशन है एक बाभ को तुम घुमा रहे हो वो वी स्पीट से ही चल रहा है क्या है इस पीजिट से चल रहा रहा है स्काहिस पीचिंग नहीं हो रही है वहां रहा हुस्पीट से इन ऐसे यसा बी मेरा इसलिक डिख पीर्ड राहि है है ना गोल फॉला एस घूम रहा है तो हर प्लाइं पर सीच लेकिन विलासी से लिख़ो डिरेक्शन जो रहा है कि नहीं और बडा मेरा है वो रहा है ना डैरेक्शन पहले साही फिर डारेक्शन ऐसा privilege जाया फिर ऐसा if velocity changes then speed may or may not change, यहाँ पर आ गया न, देखो यहाँ पर क्या है, direction चेंज हो रहा है, magnitude चेंज नहीं हो रहा है, तो speed change नहीं होगा, ठीक है, इसी में आ गया, may not change, ऐसा possibility है, यह केस में, ठीक है, अगला देखो, rate of change of velocity, acceleration हम लोगो ने कहा बड़ा, rate of change of velocity with respect to time, with respect to time के साथ ही चेंज हो रहा है न, vector होता है, क्या होता है, वेक्टर होता है, ठीक है, कैसे निकालते हैं, दो टाइप के होते हैं, acceleration भी हमारे, दो टाइप के होते हैं, ठीक है, भाई, acceleration दो टाइप के कैसे होते हैं, एक होता है, average, और एक होता है एक instantaneous क्या होता है एक average और एक instantaneous average क्या होता है average होता है final velocity vector minus initial velocity vector final minus initial velocity vector upon में change in time weight total time change instantaneous क्या होता है वो होता है dv by dt क्या होता है dv by dt दोनों है मतले vector बना देना यही magnitude की देखो rate of change of velocity उस instant पे instantaneous जो अगर है अगर ऐसे change हो रहा है तो वो निकाल लेंगे ठीक है आराम से आ जाएगा इस तरीके से differentiate करते हैं तो यह याद हो गया है कि instantaneous के differentiate करते हैं average के लिए जो change होता है वो लिया जाता है ठीक है तो यहाँ पर पूरा clear हो गया acceleration दो टाइप को होते है average or instantaneous vector quantity होता है होता है rate of change of velocity वेरेस तक तो time ठीक है आगे बढ़ते हैं ठीक है and it may be the last last question है ठीक है क्या है last question है ठीक है अब देखो question को आराम से पुड़ो आराम से इससे पूरी clarity आ जाएगी what is average what is instantaneous question topic पढ़ने के बाद question करने के बाद ही वो चीजी डाइजस्ट होती है न अच्छा जो मैंने पीछे बताया था एक एक extra term होता है क्या होता है जर्क है न तो उसके बारे में बता देता हूं ठीक है जर्क होता है उसके बारे में बताता हूं यहां पर देखो मैं लिख देता हूँ ठीक है वट इस जर्क टर्म है पता होना चाहिए तर्म टर्म जर्क का मतलब है रेट रेट और चेंज और एक्सेलरेशन का चेंज होने का रेट तो वट जर्क जर्क को ऐसे देनोट करते हैं क्या आल एक्सेलरेशन माने सीनिशन अपॉन में टाइम टेकर हैं ऑचार का यह भी तो टाइप का हो सकता है हाँ यह भी और आप इसको बिच्ञेट करके निकाल सकते कि जिए इसका निकालना है इत्विल वी द यह बैए डीटी ठीक है और अगर एवेज निकालना है वैसे इस अब उन में टाइम टेकें, वेक्टर है हाँ वेक्टर है यह एक्स टार में लेकिन पता हो ना चीज़ जटके लगते हैं ठीक है चलो आते हैं अपने लास्ट कुश्चिन पर the position of a particle is given by a position दिया है मैंने फिर पहले बता आता है x जो होता है position होता है ठीक है अब xf minus xi करते हो then you will get क्या displacement ठीक है देखो x is equals to 40 minus 5t minus 5t square where x is in meter पहले ही पढ़ा है meter में होता है और t is in second है ना second में है पहला पार्ट देखते हैं पहला फरस्ट पार्ट फरस्ट पार्ट फरस्ट पार्ट क्या पूस्ता है find average velocity between one second and two second कैसे निकाल होगे first find position at two second तो position two second पे कितना आएगा 40 minus 5 और T की value कितनी डाल देंगे 2 डाल देंगे फिर minus 5 कितना हो गया 40 minus 10 minus 20 40 minus 10 minus 20 कितना आगे 10 आ गया ना एक्स वन सेकंड पे कितना 40 वन का स्कुरर वन डाल देना पस टाइम डाल देना यू विल गेट दा उस समय का पूजिशन ठीक है 40 minus 5 minus 5 कितना आ गया minus 10 30 कि 30 आ गया ठीक है अब पूछ रहा है average velocity तो what is average velocity यहाँ पर कर देखेंगे तो यहाँ पर average कितना आएगा final final कितना है final x2 minus x1 अपन में time taken time कितना लगा है 2 minus 1 कितना हो गया final कितना है 10 minus 30 अपन को 2 minus 1 1 हो गया कितना हो गया 10 minus 30 minus 20 what is minus 20 minus 20 का मतलब है पीछे की तरफ average velocity की तरफ है पीछे की तरफ है ना इसका direction किदर हो गया minus का मतलब ही है कि left side by default इसको plus लेंगे वो तो होता ही है और यह minus होता है ना यह plus i axis होती है ठीक है और यह minus i axis होती है अगला वाला का term कहता है i find it's instantaneous velocity instantaneous के लिए क्या सीखा था पीछे instantaneous के लिए क्या सीखा था डिफ्रेंशेट करना थेके तो आई होप इतना average अला समझ में आ गया होगा average अला तो समझ में आ गया होगा average बहुत आराम से निका लिए average वलस्टी का मतलब है final minus initial upon my time taken next अगला अगला पूस्ता है find क्या instantaneous velocity instantaneous के लिए क्या करना है instantaneous के लिए क्या करना है tx by dt करना है differentiate करना है time से किसको 40 minus 5t minus 5t square इसको differentiate करना है कितना हो जाएगा 0 minus 5 minus 5 into में 210 ठीक है कितना आ गया t ki value डाल दो t is गुस्तो 2 second t ki value कितने डाल दो 2 डाल दो you will get minus 5 minus 20 minus 25 आता है minus 25 meter per second उस instant पर देखो फिर से differentiate करके देखते है क्रॉस चेक कर लो 40 का 0 हो गया minus 5 हो गया और minus 20 हो गया minus 5 minus 20 इसमें T की value कितने डाली है 220 minus 25 बेलकुर से ठीक है तो instantaneous velocity भी आ गई यह तो करी चुके है अब पूछ रहा है find its average acceleration तो सबसे पहले देखो यह कोशन बहुत easy है इसको एक बार differentiate करोगे you will get the term of velocity कितना minus 5 minus 20 इसको एक और बार differentiate करोगे you will get acceleration इसको differentiate करोगे you will get acceleration कितना minus 5 का तो 0 हो जाएगा और minus 20 का minus 10 हो जाएगा तो सासा दिखरा acceleration constant आ रहा है कितना रहा है constant आ रहा है तो अगर constant आ रहा है तो average भी वही रहेगा instantaneous भी वही रहेगा चाहो तो निकाल लो कैसे velocity की value velocity का तो term पता चल गया ना वी का term पता चल गया इतना तो v at 2 निकाल लो V at 2 कितना 5 minus 20 to value डाल दू तो minus 25 ठीक है और V1 निकाल लो किता 5 minus 10 टी 1 डाला कितना minus 5 तो average acceleration अगर निकालते है यह average जिसकी बात कर रहा है थर्ड में बिट्विन 1 ए 2 तो कितना होता final minus initial यह ऐसे आता ना V2 minus V I upon my time कितना V I upon my time कितना 2 minus 1 V2 कितना V2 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 minus 25 minus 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 25 minus minus 5 upon my time taken कितना 1 ना गया देखो ध्यान से find average acceleration between final velocity and initial कितना आता है 20 हां ठीक है बिल्कुल सही है तो instantaneous का यहां पर देखो यहां पर कितना गया minus 5 minus 20 value डालो V2 कितना 5 minus 20 to 20 डाला है ना तो यह कुछ साही कर ले ना सुको 15 आए गया ठीक है इट विल भी minus 15 है ना यह कितना हो जाएगा टॉन माइनस 25 तो माइनस 15 आगया ठीक है यह कितना आ जाया का 1 डालोगे यू विल गट माइनस 5 तो average acceleration उसको साही कर ले ना कैल कुछ calculation का पार्ट था V2 minus V अपॉन का 2-1 इस V2 V2 कितना what is V2 minus 15 minus minus plus अपॉन का 2-1 यू विल गेट 10 कितना माइनस का मीटर पर सेकेंड स्कुएर ठीक है मीटर पर सेकेंड स्कुएर तो average भी वही आएगा instantaneous तो लोगों ने देखी लिया instantaneous बिटनी आएगा तो constant value में बारबर ट्राइ करने की जरूरत नहीं है यहां पर नोंने आराम से देख लिया कैसी चीज़े आती है तो इतने इस question से clear हो गया कि what is instantaneous what is average किस तरीके से निकालना है एक बाग घर जाके इस पर question सौर कर लेना दुबारा कभी भूलोगे ने इसको है ना मतलब की कुछ दुबारा पढ़ने की जरूरत नहीं हलका से revision करना है ठीक है concept को पढ़ना question करना पूरा जिसे digest हो जाएगा तो this is all about today's lecture ठीक है बावाएं टेक कियर अगले लेक्चर में मिलेंगे ने टॉपक के साथ see you